आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
CANNIZARO reaction in deuterium containing aldehyde, that means CANNIZARO reaction है तो that means उस कंपाउंड में अल्फा हाइड्रोजन तो होना ही नहीं चाहिए, no alpha hydrogen atom. Okay, अब हमारा कौन से कंपाउंड है जो अल्फा हाइड्रोजन नहीं है? सबसे सिंपलेस्ट हमारा जो एल्डिहाइड है दैट इज फॉर्मेल्डिहाइड, राइट। अभी आपको क्या करना है, इस फॉर्मेल्डिहाइड का एक जो हाइड्रोजन है, एक हाइड्रोजन एटम को आपको रिप्लेस करना है किससे? ड्यूटेरियम एटम से। ये रिप्लेसमेंट साइन है कि हाइड्रोजन को रिप्लेस करना है ड्यूटेरियम से। लाइक like आपका जो कंपाउंड है वो कुछ ऐसा कंपाउंड है, ओके। ये कंपाउंड है जिसमें एक सी हाइड्रोजन बॉन्ड है और एक सी डी बॉन्ड है, एक सी एच और एक सी डी बॉन्ड है। अब अगर हम इन बॉन्ड के स्ट्रेंथ की बात करें, कौन सा बॉन्ड ज़्यादा स्ट्रॉन्गर होता है, तो जो सी डी बॉन्ड है ये more stronger than C H bond, okay, because इसकी बॉन्ड डिसोसिएशन एनर्जी जो है, जो है सी डी बॉन्ड की ये ज़्यादा होती है, ठीक है। चलिए अब हम इस एल्डिहाइड को लेकर रिएक्शन का मैकेनिज्म देखते हैं और देखते हैं कि हमारे क्या कंपाउंड्स फॉर्म होंगे, ओके। तो हमारा जो फॉर्मेल्डिहाइड है वो कैसा है, एक C H C double bond O N D. अभी आपको रिएक्शन किस में करानी है, स्ट्रॉन्ग बेस में करानी है। तो ये आपका बेस हो गया ओ एच नेगेटिव, ये बेस का अटैक हुआ, डबल बॉन्ड शिफ्ट हो गया, तो यहाँ पे आपका क्या कंपाउंड बना, एच सी, ये हो गया डी, ये ओ एच और ये आपका ओ नेगेटिव, राइट। अभी क्या करेगा, ये जो दूसरा कंपाउंड है उसके साथ रिएक्शन करेगा, ये आपका फॉर्मेल्डिहाइड का नेक्स्ट कंपाउंड। अब इस स्टेप में क्या होता है, आपका एक हाइड्राइड ट्रांसफर होगा और यही आपका स्लो स्टेप होता है, ये आपका रिवर्सिबल स्टेप होता है, ओके। अब देखिए हमारे पास दो ऑप्शन है, या तो ये हाइड्रोजन ट्रांसफर कर जाए या फिर ये ड्यूटेरियम ट्रांसफर कर जाए। कौन सा ट्रांसफर करेगा? अभी हमने बताया कि जो हमारा सी डी जो बॉन्ड है वो क्या है, स्ट्रॉन्ग है। अगर सी डी बॉन्ड स्ट्रॉन्ग है तो ये बॉन्ड इतना इजीली ब्रेक नहीं होगा, और सी एच बॉन्ड इस सी डी बॉन्ड के कंपैरिजन में क्या है, वीक है। तो मतलब कि यहाँ पे ट्रांसफर किसका होगा, सी डी का, सी एच का, ओके। तो ये जो हाइड्राइड है ये ट्रांसफर कर जाएगा और इस दूसरे जो हमारा एल्डिहाइडिक कंपाउंड उस पर अटैक करेगा, राइट। अब हमारा क्या कंपाउंड फॉर्म होगा यहाँ से देखिए, ये तो हो गया C O negative O H, sorry ये बॉन्ड इधर भी तो शिफ्ट होगा अभी, तो आपका ये कंपाउंड क्या बनेगा यहाँ पे, C double bond O O H और ये डी प्लस ये कंपाउंड क्या हो गया आपका, C O negative H and then D, right. अभी इसके बाद क्या होता है यहाँ पे एक्सचेंज होगा। यहाँ पे क्या होता है? प्रोटॉन एक्सचेंज इस स्टेप में, प्रोटॉन एक्सचेंज। अब जब प्रोटॉन एक्सचेंज होगा तो जो ये वाला हाइड्रोजन है, ये हाइड्रोजन एक्सचेंज होके इस पे आ जाएगा। तो यहाँ पे आपका क्या कंपाउंड बनेगा? D C double bond O O negative, acid का salt plus C H two D O H. Okay, ये हाइड्रोजन यहाँ पे ऑलरेडी प्रेजेंट था बिकॉज ये हाइड्रेट ट्रांसफर भी तो किया था, तो इस कार्बन के यहाँ पे चार बॉन्ड होंगे। सॉरी, वो गलती से उस टाइम बनाना मैं भूल गई थी। तो ये आपका क्या बन गया यहाँ पे, एक ड्यूटेरेटेड अल्कोहल और एक ड्यूटेरेटेड कार्बोक्सिलिक एसिड। ओके, तो ये आपका क्या हो गए, कंपाउंड्स हो गए। अभी तो हमने जो कंपाउंड देखे इसमें हमारा फॉर्मेल्डिहाइड में हमने सिर्फ एक ही हाइड्रोजन को रिप्लेस किया था। अभी नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं जिसमें हम सारे के सारे जो हमारे हाइड्रोजन है इनको किससे रिप्लेस कर देंगे, DEUTERIUM से रिप्लेस कर देंगे। तब रिएक्शन कैसे प्रोसीड करेगी। अभी जो आपका नेक्स्ट कंपाउंड है इसमें हमने क्या किया, C double bond O D and then D, right. अभी रिएक्शन कैसे प्रोसीड करेगी, वही आपके जो बेस है उसने अटैक करना है, तो बेस इस कार्बोनिल कार्बन पे अटैक करेगा, ये बॉन्ड शिफ्ट हो जाएगा, तो ये आएगा सी डी डी, ये हो गया आपका ओ एच और ये ओ नेगेटिव। अभी ये इसके दूसरा जो मॉलिक्यूल है उसके साथ क्या करेगा, रिएक्शन करेगा। तो रिएक्शन करेगा तो यहाँ से क्या बॉन्ड शिफ्ट होगा। अब देखिए यहाँ पे इसके पास ऑप्शन ही नहीं है चूज करने के लिए, इसके पास है ही सिर्फ सी डी बॉन्ड। तो यहाँ से हर हाल में आपका जो डी है वही माइग्रेट करेगा, शिफ्ट करेगा। तो ये DEUTERIUM इधर और ये डबल बॉन्ड इधर और ये नेगेटिव चार्ज इधर। ओके, तो आपका यहाँ से क्या कंपाउंड बनेगा, सी डबल बॉन्ड ओ, ये हो गया ओ एच और ये D plus C DEUTERIUM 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 और ये ओ नेगेटिव। अभी नेक्स्ट स्टेप में आपका क्या होता है, यहाँ पे प्रोटॉन एक्सचेंज होगा, राइट। तो ये आपका बनेगा D C double bond O O negative plus C D three O H. Okay, तो ये आपके फाइनल कंपाउंड्स बन गए, एक ऑक्सीडाइज्ड और एक रिड्यूस्ड कंपाउंड। ओके, देन हमने क्या देखा, एक चीज़ और ऑब्जर्व की, एक्सपेरिमेंटली ऑब्जर्वेशन क्या की गई कि मान लीजिए आपके कोई भी कंपाउंड्स हैं, आपका फॉर्मेल्डिहाइड है, नॉर्मल जो फॉर्मेल्डिहाइड होता है हाइड्रोजन के साथ, यही फॉर्मेल्डिहाइड है। अब आपने यहाँ पे क्या लिया है, कंसंट्रेटेड NaOH, ओके, बेस लिया है। अब जो अगर आपने लैब में वर्क किया है तो आपको पता होगा कि जो आपका NaOH है ये तो सॉलिड होता है, इसकी वाइट कलर की पैलेट्स होती हैं, ओके तो अब इसकी जो व्हाइट कलर की पैलेट्स होती हैं, इसको आप किसी में तो डिसॉल्व करोगे ना, इसका सॉल्यूशन बनाओगे। तो हमने इसका सॉल्यूशन वाटर में ना बनाते हुए ड्यूटेरेटेड वाटर में हमने इसका क्या बनाया? सॉल्यूशन बनाया। ओके अब हम ड्यूटेरेटेड जो हमारा NaOH है, वो यूज़ कर रहे हैं इस रिएक्शन के लिए। एल्डिहाइड में हमारे दोनों हाइड्रोजन प्रेजेंट्स हैं ओके बेस में NaOH है बट जो उसका सॉल्यूशन है, उसमें हमने नॉर्मल वाटर यूज़ ना करते हुए हमने क्या यूज़ किया? ड्यूटेरेटेड वाटर यूज़ किया। बट हमने क्या ऑब्जर्व किया कि जो हमारे कंपाउंड्स हैं, वो क्या कंपाउंड ऑब्टेन होते हैं हमें? एक तो सॉल्ट ऑफ़ एसिड प्लस में अल्कोहल तो यहाँ पे हमें जो नॉर्मल हमारे जो कंपाउंड्स है, वही फॉर्म हो रहे हैं। यहाँ पे कोई भी हाइड्रोजन DEUTERIUM से रिप्लेस नहीं हुआ है। तो दैट मीन्स आपका जो सॉल्यूशन है बेस का जो भी सॉल्यूशन आप बना रहे हो, उसमें चाहे आप हाइड्रोजन यूज़ करो या फिर ड्यूटेरेटेड वाटर यूज़ करो, उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ता। कंपाउंड आपका सेम ही होगा, उस जो वाटर है वहाँ से कोई हाइड्राइड ट्रांसफ़र नहीं होता। हाइड्राइड ट्रांसफ़र आपका, जो आपका एल्डिहाइड है, वहीं से ही हाइड्राइड ट्रांसफ़र होता है। ओके तो ये तो CANNIZARO REACTION थी जब हम हाइड्रोजन को रिप्लेस कर देते हैं DEUTERIUM से। अभी नेक्स्ट वीडियो में हम CANNIZARO REACTION की क्या लिमिटेशंस हैं उनके बारे में पढ़ेंगे और क्रॉस CANNIZARO REACTION क्या होती है उसके बारे में।
क्लास सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।